प्रिष्ट संख्या बारह, तृतियाह पाठाह, स्वावलंबनम, संख्या वाची शब्दाह, तद एतत शब्द उच्च, इस तीसरे पाठ में संख्या वाची शब्द दिये गये हैं, और साथ ही सर्वनाम तत और एतत शब्द का भी प्रियोग किया गया है. क्रिष्ण मूर्ति ही श्रीकंठस्य मित्रे आस्ताम, श्रीकंठस्य पिता सम्रिद्ध आसीत, अतह तस्य भवने सर्व विधानी सुखसाधनानी आसन, तस्मिन विशाले भवने चत्वारिंशत स्तंभाह आसन, तस्य अश्टादश प्रकोष्ठेशु, पंचाशत गवाक्षाह, चतुस्चत्वारिंशत द्वारानी, शत्त्रिंशत विध्युत व्यजनानी च आसन. तत्र दश सेवकाह निरंतरमकार्यं कुर्वंतिस्म, परम कृष्णमूर्तेह माता पिताच निर्धनव कृषकदंपती, तस्य ग्रिहं आडंबर विहीनं साधारणंच आसीत. एकदा, श्रीकंठह, तेनसह प्रातह, नवबादने, तस्य ग्रिहं आगच्छत्थ। तत्र कृष्णमूर्तिही, तस्य माता, पिताच्च, स्वशक्त्या, श्रीकंठस्य आतिध्यं आकुर्वन। एतद्रिष्ट्वा, श्रीकंठह, अकतयत, मित्र, अहम, भवताम, सत्कारेण, संतुष्टोस्मी, केवलं, इदमेव, मम, दुख्खं, यत्तव, ग्रिहे, एकोपि, भृत्यानास्ति, मम सत्काराय भवताम भहुकस्टम जातम, मम ग्रिहेतु भहवह कर्मकराह संति, तदा क्रिष्णमूर्तिही अवदत, मित्र, ममापि अष्टव कर्मकराह संति, तेच दोव पादव, दोव हस्तव, दे नेत्रे, दे श्रोत्रे इती एते प्रतिक्षणम्मम सहाय काह किन्तु तव भृत्याह सदैव सर्वत्रच उपस्थिताह भवितुम् नशक्नुवंती तवम्तु स्वकार्याय भृत्याधीनाह यदा यदाते अनुपस्थिताह तदा तदा तवम् कष्टम् अनुभवसी स्वावलंबनेतु सर्वदा सुखमेव नकदापि कष्टम् भवती श्रीकंठह अवदत मित्र तववचनानिशृत्व मममनसी महती प्रसन्नता जाता अधुना अहम अपिस्वकार्यानी स्वयमेव कर्तुम इच्छामी भवतु सार्ध द्वादश वादनमिदं सांप्रतं ग्रिहं चलामी